अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी chicken kali mirch की रेसिपी जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा, बनाने में बहुत इजी है और एकदम लाइट से मसाले के साथ बनता है, तो टेस्ट में तो बेस्ट होगा ही, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं। chicken kali mirch बनाने के लिए यहाँ पर हमने 500 ग्राम chicken ले लिया है। यहाँ पर मैंने देखिए थोड़े बड़े बड़े पीसेस लिए हैं, आप जैसे चाहें वैसे ले सकते हैं। अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया है। अब इसको मैरिनेट करेंगे तो वन टीस्पून यहाँ पर हमने नमक ऐड कर दिया है और वन टीस्पून यहाँ पर मैंने फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च ली है। देखिए इस तरह से दरदरी सी कूट ली हैं, तो ये ऐड कर दी हैं। और वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है। वन टेबल स्पून यहाँ पर मैं दही ऐड कर दूँगी। बस अच्छे से सभी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद आप इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में डालकर रख दीजिए। उसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे। अगर आपके पास और भी टाइम है तो ज़्यादा देर तक भी रख सकते हैं। अब यहाँ पर इसका मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए चार हरी मिर्च ले ली हैं और छः से सात लहसुन की कलियाँ, एक इंच का अदरक का टुकड़ा। तो इनको हमने कूट लेना है क्योंकि हम इसमें और कोई मिर्ची नहीं डालेंगे, तो हरी मिर्च से थोड़ा सा इसमें टेस्ट आ जाएगा। अब देखिए हाफ टी स्पून नमक ऐड कर दिया है, अच्छे से इसको कूट लेना है। तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा जब इस तरह से आप कूट कर इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर ये मसाला कूट कर हो गया है, तो इसको साइड कर देंगे। और देखिए chicken भी हमारा मैरिनेट हो गया है। तो आज मैं यूज़ कर रही हूँ आज की रेसिपी के लिए डिसानो का एक्स्ट्रा लाइट ऑलिव ऑयल। तो यहाँ पर देखिए हमने पैन ले लिया है, इसमें ऑयल ऐड कर देना है फाइव से सिक्स टेबल स्पून। अगर आप इस ऑयल को बाय करना चाहते हैं यानी ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऑयल गर्म हो चुका है तो यहाँ पर chicken के पीसेज ऐड कर देना है और यहाँ पर एक साइड से अच्छे से हमें इसको फ्राई होना है, कर लेना है गोल्डन कलर आने तक। तो हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो देखिए एक साइड से अच्छा कलर आ गया है, अब साइड चेंज कर देंगे। देखिए कितना प्यारा सा गोल्डन कलर आ गया है। और दूसरी साइड से भी इसको अच्छे से हमें इसी तरह का कलर ले लेना है क्योंकि इसमें सिर्फ कलर लेना है, पकाना हमें ग्रेवी में है। अब देखिए अच्छा कलर आ गया है तो इसको एक बोल में निकालेंगे। ये हमने एक बोल में निकाल लिया, इसको साइड कर देंगे। अब सेम ऑयल में जो ऑयल बचा है इसमें हमने chicken फ्राई किया था, आधा इंच का दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, चार से पाँच काली मिर्च और दो हरी इलायची ये ऐड कर देनी है। आप ये ऑयल यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये फ्लेवरफुल है, नहीं तो आप इस ऑयल को हटाकर या फिर इसको छान कर भी ऐड कर सकते हैं। अब देखिए मसाले हमारे क्रैकल हो चुके हैं, तो यहाँ पर हमने जो मसाला कूट कर रखा हुआ था ना वो ऐड कर देंगे। इसको हमने भूनना है थोड़ी देर के लिए, कुछ सेकंड के लिए अच्छे से भून लीजिएगा ताकि जो लहसुन का कच्चापन है वो निकल जाए। अब देखिए थोड़ा सा भून चुका है, एक मिनट भून लिया है। तो यहाँ पर हमने एक बड़े से साइज़ का प्याज लिया था, इसको हमने फाइन चॉप किया, एकदम बारीक कट कीजिएगा। बारीक कट करने के बाद तब इसमें ऐड कीजिएगा। तो प्याज़ों को हल्का सा कलर चेंज होने तक पकाना है ताकि प्याज सॉफ्ट हो जाए, थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाए। देखिए इस तरह से जब कलर आ जाए ना तब इसमें हमने फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है, थोड़ा सा इसका टेम्परेचर कम होने देना है। तब इसके बाद इसमें दही ऐड करना है। तो यहाँ पर मैं दही ऐड कर रही हूँ एक कप।
ग्राम से नापेंगे तो डेढ़ सौ ग्राम दही होगा। फेंट कर लीजिएगा अच्छे से, फ्लेम को लो ही रखिएगा। लो फ्लेम पर फेंट इस तरह से मिक्स करने के बाद हल्का सा उबाल आने लगे तब chicken ऐड करना है, क्योंकि अगर हम हाई फ्लेम पर दही ऐड करेंगे तो वो फट जाएगी। और मिक्स कर मिक्स करते रहना है दही डालने के बाद, वरना दही फटने का डर रहता है। या फिर ऐसा कर लीजिएगा आप कि पहले chicken ऐड कर लें, उसके बाद दही ऐड कर लें। अब वन टीस्पून यहाँ पर कुटी हुई काली मिर्च ऐड कर दी है, अच्छे से मिक्स करना है। अब इसको कवर कर कर हमने लो टू मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट पकने के लिए छोड़ देना है, ताकि chicken भी अच्छे से गल जाए, क्योंकि थोड़े बड़े बड़े पीसेज हैं। अब देखिए 15 मिनट हो चुके हैं तो खोल कर देख लेते हैं और chicken भी यहाँ पर अच्छे से टेंडर हो गया है। ये देखिए अच्छे से भुनने लगा है, ऑयल सेपरेट हो गया है इस तरह से। तो अब इसमें ऐड करना है हमें क्रीम। तो यहाँ पर मैं हाफ अ कप क्रीम ऐड करूँगी। आप जितना क्रीम चाहें इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो दूध की मलाई भी ले सकते हैं। वन टेबल स्पून यहाँ पर मैंने रोस्टेड क्रश की हुई कसूरी मेथी ऐड कर दी है और हाफ टी स्पून काली मिर्च का आ, कुटी हुई काली मिर्च और ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे सभी चीज़ों को। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें ऐड करना है हमें बटर। तो यहाँ पर हम वन टेबल स्पून बटर भी ऐड कर देंगे। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है जब आप इस तरह से बनाएंगे, क्योंकि बहुत से लोग काजू के साथ बनाते हैं प्याजों को फ्राई करके, उससे इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता। जब आप इस मेथड से बनाएंगे ना तो आपका chicken kali mirch बेहद ही लजीज और टेस्टी बनेगा। तो देखिए अब इसको कवर कर देंगे पाँच मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, ऑयल सेपरेट हो गया है इस तरह से और बस फ्लेम को थोड़ा बंद कर दीजिए और ये हमारा chicken kali mirch बनकर रेडी हो चुका है। फ्लेम को बंद कर दिया है हमने। अब इसमें लगाना है हमें स्मोक। ये ऑप्शनल है, आप चाहें लगाएं वरना स्किप भी कर सकते हैं। मुझे इसका टेस्ट पसंद है तो मैं लगा रही हूँ। तो एक कोल को गर्म कर लिया है हमने और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल, बटर या फिर घी ऐड कर दें और इसको कवर कर दें एक से दो मिनट के लिए, ताकि इसमें अच्छा सा स्मोक आ जाए, एकदम तंदूरी सा। अब देखिए यहाँ पर अच्छा सा स्मोक लग चुका है तो इसको हटा देंगे। थोड़ा सा हरे धनिया स्प्रिंकल करेंगे। फ्लेम को हमने थोड़ा सा ऑन कर लिया है, बस एक मिनट हमें इसको इस तरह से मिक्स करना है फ्लेम ऑन कर कर। बस अब फ्लेम को बंद कर दिया है, सर्व कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही टेस्टी, एकदम लजीज खुशबूदार ये chicken kali mirch बनकर तैयार हुआ है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़कर भी दिखाना चाहूँगी। ये देखिए बहुत अच्छे से टेंडर हुआ है, एकदम अंदर तक एकदम जूसी सा बनकर तैयार हुआ है। तो आप इसको रुमाली रोटी के साथ खा सकते हैं, तंदूरी रोटी के साथ, या फिर एज अ स्टार्टर भी इसको खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।